हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग ये जानने वाले हैं कि माइग्रेन के पेशेंट को कौन सी दवा लेनी चाहिए। एलोपैथिक टैबलेट की बात करते हैं। माइग्रेन के अंदर हमारे पास एलोपैथिक में दो तरीके का इलाज उपलब्ध है। एक बचाव का है, मतलब आप दवाई कंटिन्यूस लो, उससे माइग्रेन का अटैक नहीं आएगा। ऐसा बहुत कम ही लोग करते हैं, स्पेशली ऐसे लोग ले सकते हैं जिनको बहुत ही सीवियर तरह का माइग्रेन आता हो, वो थोड़े दिन के लिए डॉक्टर की सलाह से कंटिन्यूस मेडिसिन ले सकते हैं। वैसे बेटर तो ये रहता है कि आप कारण को समझें कि किस कारण से होता है, ट्रिगर क्या है, उसको अवॉइड करें। कंटिन्यूस मेडिसिन लेना सही नहीं रहता। वैसे चार तरह की मेडिसिन है जो दी जाती है बचने के लिए। जो सबसे कॉमन है वो फ्लूनारिजिन है, इसके अलावा बीटा ब्लॉकर, प्रोपेनोलाल, मोटाप्रोलाल, इसके अलावा अपने पास ट्राईसाइक्लिक एंटी डिप्रेशन में एमिट्रिप्टिलिन है, और जो सीजर की दवाई है बल्फ्रोएट और एक टोपिरामेट। ये चार दवाइयाँ हैं जो दी जाती हैं बचने के लिए, प्रोफाइलेक्सिस दी जाती है प्रिवेंशन के लिए। लेकिन अगर किसी को अटैक आ गया, उसको सिम्टम्स कंट्रोल या अक्यूट अटैक के इलाज के लिए क्या लेना है, राइट। अब कई बार क्या होता है कि जैसे सिर दर्द हुआ किसी को, तो घर में जो भी दर्द की दवाई है लोग उसको उठा के खा लेते हैं, जैसे कि पैरासीटामॉल हो सकता है, आइबुप्रोफेन हो सकता है, मेफेनामिक एसिड हो सकता है, नेप्रोक्सेन हो सकता है। और वो कई बार जितना उनको आराम मिलना चाहिए उतना नहीं मिलता, क्योंकि माइग्रेन के साथ यूनिक प्रॉब्लम ये है कि इसमें ब्लड वेसल्स के अंदर डायलेशन होना और ब्रेन के अंदर न्यूरोट्रांसमीटर एक सीरोटोनिन होता है, उसमें बदलाव आता है। तो कई बार आपको सिंपल जो पेन किलर है जैसे कि एस्प्रिन है, नेप्रोक्सेन है, पैरासीटामॉल है, इससे हो सकता है कि आपका काम ना बने। कई बार अगर हल्का दर्द है तो उस केसेस में एस्प्रिन को आप पानी में घोल के पी सकते हो, उससे काम बन भी सकता है। पर अगर उल्टी के साथ आ रहा है या फोटोफोबिया हो रहा है, सेंसिटिविटी हो रहा है, बहुत तेज़ दर्द हो रहा है, उस केसेस में हो सकता है कि इससे काम ना बने। तो उसके लिए फिर हमारे पास दूसरी दवाइयाँ हैं, तीन चार क्लास ऑफ मेडिसिन है जो ज़्यादातर आजकल कॉम्बिनेशन में मिलती है मार्केट में, वही दी जाती है। तो पहला पेन किलर एनसेड्स है, दूसरी जो दवाई है वो है उल्टी की दवाई है, एंटी एमेटिक मेडिसिन है, उसमें जैसे कि डोमपेरिडॉन है या इसके अलावा मेटाक्लोप्रामाइड है या प्रोमिथाजीन है या प्रोक्लोपेराजीन है। तो ये उल्टी की दवाई हुई। ऐसी एक ट्रिप्टन करके पूरी क्लास होती है जिसमें कि तो सुमाट्रिप्टन है, एम्लोट्रिप्टन है, रिजाट्रिप्टन है, नेराट्रिप्टन है। तो ये ट्रिप्टन क्लास की मेडिसिन है जो सेरोटोनिन रिसेप्टर है उसके लेवल को चेंज करती रहती है। और एक अर्गोटामाइन है, वो भी सेरोटोनिन के लेवल को ही मॉड्यूलेट करती रहती है, एगोनिस्ट जैसा काम करती है। तो अपने पास ये चार क्लास की दवाइयाँ हैं जो माइग्रेन की पेशेंट में दी जाती है। अब आपको ये करना है कि कोई भी कॉम्बिनेशन जो मार्केट में आपको सूट करे वो वाला आप ले सकते हैं, और जब भी माइग्रेन का अटैक आए तो तीन चार दिन के लिए आप ले सकते हैं, क्योंकि माइग्रेन का अटैक चार घंटे से लेके बहत्तर घंटे, तीन दिन तक चलता है।
तो आप उन तीन दिन के लिए दवाई ले सकते हैं। अब जो कॉमन कॉम्बिनेशन रहता है, अगर मैं उसकी बात करूँ तो एक कॉम्बिनेशन जैसे कैफीन के साथ एर्गोटामाइन का रहता है, कैफीन प्लस एर्गोटामाइन, ये भी एक कॉम्बिनेशन चलता है सिर्फ दो दवाइयों का। एक कॉम्बिनेशन चलता है कैफीन प्लस एर्गोटामाइन, उसके साथ उसमें पैरासीटामॉल, प्रोक्लोमाजिन, ये एंटी एमेटिक मेडिसिन है। तो मतलब एक टैबलेट के अंदर चार दवाइयाँ हैं, तो ये बहुत अच्छे से काम करेगी। अभी ये बहुत अलग-अलग तरह की कंपनियाँ अलग-अलग नाम से बनाती, जैसे कि वेसोग्रेन है, ये ई ग्रेन है, एंटीग्रेन है, माइग्रेन है, माइग्रारेस्ट है, न्यूरोमाल प्लस है। तो इनमें ये चार दवाइयों का कॉम्बिनेशन आप इसको लेके ट्राई कर सकते हो। इसके अलावा तीन दवाइयों का भी कॉम्बिनेशन है। तो ये तीन दवाइयों का कॉम्बिनेशन है, बहुत सारी कंपनियां बनाती हैं, जैसे कि क्लोनिजिन है, जीरोग्रेन है, बायोमाइग्रेन है, बायोग्रेन्स प्लस है। तो ये तीन दवाइयों का कॉम्बिनेशन, चार दवाइयों का कॉम्बिनेशन, एस्प्रिन प्लेन भी आती है या कैफीन के साथ इर्गोटामाइन, मतलब दो दवाइयों का कॉम्बिनेशन। और जो ट्रिप्टन ग्रुप है, जैसे कि सुमाट्रिप्टन है या नेराट्रिप्टन है, राइट, रिजोट्रिप्टन है, ये सिंगल भी आती है और दूसरी दवाई के कॉम्बिनेशन जैसे कि नेप्रोक्सेन के साथ कॉम्बिनेशन में भी आती है। तो इस तरह की दवाइयाँ आप सिलेक्ट कर लें और एक दवाई जो आपको सूट करती है उसको आपको पाँच से छः दिन माइग्रेन के अटैक के दौरान खाना है, उसको जेब में लिए रहें आप। तो ये टैबलेट के बारे में जानकारी हो गई। कुछ केसेस में इंजेक्शन की ज़रूरत पड़ती है, पर वो बहुत ही रेयर केसेस हैं। उस केसेस में हॉस्पिटल में ही जाना पड़ता है और डॉक्टर जो वहाँ पे हैं उनको ही डिसाइड करने दें कि किस तरह का इंजेक्शन लगाना है। तो ये माइग्रेन की जो टैबलेट्स हैं उसके बारे में जानकारी थी। प्रिवेंशन के लिए अलग आती है। प्रिवेंशन के लिए स्पेशली एक फ्लूनारिजीन करके कैल्शियम चैनल ब्लॉकर है, टेन मिलीग्राम का दिया जाता है, अच्छा काम करता है। और अक्यूट अटैक के लिए कॉम्बिनेशन ऑफ मेडिसिन, तीन चार तरह के कॉम्बिनेशन उसको ट्राई करें। स्पेशली उल्टी के लिए जैसे अलग दवाई रहती है, सिर दर्द के लिए अलग रहती है, जो फोटो सेंसिटिविटी रहती है उसके लिए अलग दवाई रहती है। तो इसको आप मार्केट में से ले लें कोई सी, और जो आपको सूट करती है फिर उसको जब तक ये माइग्रेन की समस्या रहेगी तब तक लेना। यूजली ये समस्या 40-50 साल के बाद माइग्रेन वाली धीरे-धीरे कम हो जाती है। बेटर ये है कि आप अपने जीवन शैली में थोड़ा सा बदलाव करें, अपने ट्रिगर को आइडेंटिफाई करें, सोने के पैटर्न में चेंज करें, खाने के पैटर्न में चेंज करें। एल्कोहल स्मोकिंग से बढ़ता है, स्ट्रेस से बढ़ता है, उन सबको आप कंट्रोल करेंगे। मेडिटेशन, योगा, ज़्यादा पानी पीना है, सब्जियां खाएं, उससे माइग्रेन धीरे-धीरे कंट्रोल हो जाता है। अगर आप दिनचर्या में बदलाव करते हैं और माइग्रेन के लक्षण को शुरुआती स्टेज में अगर आप पहचानने की कोशिश करते हैं, उस केसेस में ये दवाइयाँ भी अच्छे से काम करती हैं। अगर एक बार माइग्रेन का अटैक पूरा सेट हो जाता है, खूब तेज़ दर्द आ जाता है, तो हो सकता है कि ये दवाइयाँ फिर बहुत अच्छे से काम भी ना करें। तो ये बात हो गई माइग्रेन के मेडिसिन के बारे में।